टैक्स से जुड़ी परेशानियों से आपके कारोबार का पूरा विवरण तैयार करने तक। बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।
सर्दियों के मौसम में भी भारी बारिश हुई है। हाल ही में दक्षिण भारत में बारिश हुई थी, जिसका असर तापमान में गिरावट और सर्द हवाओं के साथ-साथ कृषि फसलों पर भी देखने को मिला। ओडिशा और आंध्र प्रदेश में तूफान से फसलों पर असर देखने को मिला है। तूफान के बाद हल्दी की कीमतों में तेजी देखने को मिली है। भारी बारिश से हल्दी की फसल की क्वालिटी थोड़ी घट सकती है। इस बार हल्दी की फसल पिछले साल से अच्छी रहने की उम्मीद है। हल्दी का कैरी फॉरवर्ड स्टॉक करीब नब्बे लाख बोरी बताया जा रहा है। हल्दी की एक्सपोर्ट डिमांड पिछले साल के मुकाबले कमजोर देखने को मिल रही है। वहीं बाजार के जानकार केडिया एडवाइजरी के डायरेक्टर अजय केडिया के मुताबिक हल्दी की कीमतों में तब तक अच्छी तेजी देखने को नहीं मिलेगी जब तक कोई अच्छी निर्यात मांग नहीं निकल जाती है। अच्छी निर्यात मांग से हल्दी की कीमतों को सपोर्ट मिलेगा, नहीं तो हल्दी की कीमतें एक सीमित दायरे में ही कारोबार करती रहेंगी। Bureau report, Market Times T V.
आपके हर बिल को बनाने और उसका हर हिसाब रखने तक। बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।